Kisan bijli bill mafi yojana के तहत 100 परसेंट छूट मिलने वाली स्कीम शुरुआत हो चुकी है और इसकी लास्ट डेट 30 जून 2024 रखी गई है और इसकी स्टार्टिंग डेट यहाँ पर 6 मार्च से चालू हो चुकी है। आप इसमें 100 परसेंट छूट के लिए जितने भी इसमें नलकूप उपभोक्ता हैं जो एल एम बी फाइव यहाँ पर यूज करते हैं, विद्युत ग्रहण करते हैं, उन सभी के यहाँ पर बकायेदार पर 100 परसेंट उनकी जो छूट है वो बरकरार रखते हुए इस स्कीम को लागू कर दिया गया है। अब स्कीम में पैसा जमा करने से पूर्व इस योजना के तहत ऑफिशियल साइट पर यूपीपीसीएल के माध्यम से नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है कि इसमें किस तरीके से कैटेगरी वाइज इसमें जो नियम बनाए गए हैं, पद्धति रखी गई है, उसे आप सबसे पहले रीड कर लें। तो जमा करने से पूर्व पूरी जानकारी इसको हम आपको बताने वाले हैं, कितने किस्त में आपको कितनी परसेंट तक छूट मिलेगी इस स्कीम के तहत। तो चलिए वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं। ऐसी वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर प्रेस कीजिएगा और साथ ही अगर पहली बार वीडियो पर आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। सबसे पहले दोस्तों आपको U P P C L online dot C O M के ऑफिशियल साइट पर आना है। तो इस पर आएंगे, देखेंगे यहाँ पर आपको उत्तर प्रदेश कृषक विद्युत बिल माफ़ी योजना के तहत योजना दिनांक तीस छः दो हज़ार चौबीस तक जो है लागू रहेगी, ये यहाँ पर प्रदर्शित कर दी गई है। अब देख सकते हैं यहाँ पर इस पीडीएफ को जारी किए गए दिनांक सात मार्च 2024 है और इसमें भी वही डिटेल बताया गया है कि जैसे इसमें देख सकते हैं छः मार्च 2024 से ये लागू कर दी गई है। और इसमें बताया गया है कि दिनांक एक अप्रैल 2023 से निजी नलकूप उपभोक्ताओं को जो कि एल एम बी फाइव के अंतर्गत आते हैं, उनको निम्न शर्तों पर प्रतिबंधों के अधीन निःशुल्क विद्युत आपूर्ति की जाएगी। यानी कि दोस्तों आपकी जो ये, अ, स्कीम रही वो एक अप्रैल 2023 से लेकर के इस मार्च तक की छूट आपको मिलेगी। देख सकते हैं यह योजना टैरिफ कैटेगरी यानी कि एल एम बी फाइव निजी नलकूप हेतु ही सिर्फ बनाई गई है। योजना का लाभ दिनांक एक अप्रैल 2023 से उन्हीं उपभोक्ताओं को दिया जाएगा जिनके द्वारा संयोजन के सापेक्ष दिनांक इकतीस मार्च 2023 तक के बकाये का पूर्ण भुगतान कर दिया होगा। ब्याज विलंब अधिभार एल पी एस की गणना दिनांक इकतीस तीन दो हज़ार तेईस तक के कुल बकाये पर की जाएगी। यानी जो आपकी गणना की जाएगी, आपकी जो छूट मिलेगी वो सिर्फ इस इकतीस मार्च 2023 तक के ही कुल बकाये पर जो आपको यहाँ पर, अ, जो है वो अधिभार का छूट मिलेगा। देखिए यहाँ पर जो मेन बिंदु होती है कि पंजीकरण के समय उपभोक्ता को निम्न तीन विकल्प प्रदान किए जाएंगे। पहला विकल्प यहाँ पर देखिए, यदि उपभोक्ता जो है समस्त बकाये का एकमुश्त भुगतान निश्चित समय में करता है तो ब्याज विलंब अधिभार यानी आपकी जो छूट रहेगी वह हंड्रेड परसेंट छूट पूरी मिलेगी। दूसरी है, यदि उपभोक्ता वहीं दूसरा विकल्प जो आपको मिलता है, उपभोक्ता समस्त बकाये का भुगतान अगर तीन मासिक किस्तों में करने का निर्णय लेता है, विकल्प चुनता है, तो उसे उसके ब्याज दर में सिर्फ नब्बे परसेंट छूट यानी दस परसेंट कम कर दी जाएगी। वहीं तीसरा विकल्प आप देखेंगे दोस्तों, अगर इसमें उपभोक्ता जो है अपना भुगतान छः माह में करता है किस्तों के तौर पर, तो उसे यहाँ पर अस्सी परसेंट छूट दी जाएगी। तो इस तरीके से अगर आप किस्तों में अपना भुगतान करना चाहते हैं तो इस तरीके से आपकी जो है वो परसेंटेज ब्याज के हंड्रेड परसेंट की यहाँ पर कम कर दी जाएगी धीरे धीरे करके। अब देखिए यहाँ पर एक नियम इसमें और भी तय कर दिया गया है, अगर आप यहाँ पर किस्त पे अपनी ये पूरा पेमेंट बकाया बिल जमा करते हैं तो इसमें देखिए एक जो है डिफ़ॉल्ट भी सेट कर दिया गया है, यानी कि अगर जो है किस्तों का विकल्प चुनने वाले उपभोक्ताओं को बकाये की किस्तें नियमित तिथि तक जमा करनी होंगी। अगर किस्तों को नियमित तिथि तक जमा न करने पर डिफ़ॉल्ट किस्तें में निम्न अनुसार कार्रवाई की जाएगी। तो तीन किस्तों के प्रकरण में कोई डिफ़ॉल्ट अनुमान नहीं होगा, यानी कि अगर आप तीन किस्त यहाँ पर चुनते हैं अपना बिल जमा करने में, अगर इसमें एक बिल आप नहीं भी जमा करते, थोड़ा लेट जमा करते हैं, तो इसमें आपको कोई ऊपर अलग से चार्ज नहीं लगाया जाएगा। लेकिन अगर यहाँ छः किस्तों के प्रकरण में केवल एक डिफ़ॉल्ट अनुमान होगा, यानी कि अंतिम किस्त को छोड़कर, अर्थात किसी भी स्थिति में अंतिम किस्त को डिफ़ॉल्ट करना अनुमान्य नहीं होगा तथा छठी किस्त की अंतिम तिथि तक समस्त भुगतान करना होगा। यानी कि अगर एक छः किस्त में से एक किस्त आप लेट भरते हैं, जैसा कि हम कहें यहाँ पर आपको समझाने के लिए कि अगर जिस तरीके से आप किसी गाड़ी की ईएमआई सही समय पर भरते हैं तो आपकी एक्स्ट्रा ब्याज नहीं लगते हैं। अगर इसे भी उसी ही तरीके से जो किस्त भरने की अनुमान तिथि आपको मिलेगी उसी ही डेट पे आपको ये किस्त भरनी होगी, वरना आप अगर एक किस्त छोड़ देते हैं तो उसमें आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर भी हो सकता है देना पड़ सके। क्योंकि इसमें देखिए नोट में बता दिया गया कि डिफ़ॉल्ट का अभिप्राय किस्त को नियत तिथि तक जमा न करने से है। यदि किसी किस्त का भुगतान जो है सा समय नहीं किया जाता है तो अगली तय किस्त के साथ ही छूटी हुई किस्त जमा करना अनिवार्य आपके लिए कर दिया जाएगा, यानी कि दोनों किस्त आपको एक साथ जमा करना होगा। ये लाभ तभी आपको मिलेगा। अब यहाँ पर आप देख लीजिए, योजना के अंतर्गत पंजीकरण करने हेतु दिनांक 30 जून 2024 तक की समय सीमा निर्धारित की जाती है। दिनांक 30 जून 2024 के उपरांत ऐसे उपभोक्ता जिनका इकतीस मार्च 2023 तक बकाया है एवं उनके द्वारा पंजीकरण नहीं किया गया है, उन्हें इस योजना का लाभ प्राप्त नहीं होगा। अगर उसके बाद आप करते हैं तब आपको इस योजना का लाभ नहीं मिलेगा। पंजीकरण के उपरांत उपभोक्ताओं को संपूर्ण धनराशि जमा करने तथा प्रथम किस्त के भुगतान हेतु दिनांक इकतीस जुलाई 2024 तक समय दिया जाएगा। अब देखिए यहाँ पर डिवाइड कर दिया गया है आपकी प्रथम किस्त और छठी किस्त तक कितने डेट तक आप जमा कर पाएंगे। प्रथम किस्त की यहाँ पर डेट है इकतीस जुलाई 2024 तक और द्वितीय किस्त है यहाँ पर इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस, तृतीय किस्त है इकतीस नौ दो हज़ार चौबीस। यहाँ पर देखिए विकल्प सी में छः किस्त अगर आप यहाँ पर चुनते हैं दोस्तों, अगर छः किस्त में अपना पैसा जमा करना चाहते हैं तो प्रथम किस्त आप जमा करेंगे इकतीस सात दो हज़ार चौबीस तक, द्वितीय किस्त जमा करेंगे इकतीस आठ दो हज़ार चौबीस तक, तृतीय तीस नौ दो हज़ार चौबीस तक और यहाँ पर चतुर्थ किस्त इकतीस दस दो हज़ार चौबीस तक, पंचम किस्त आपकी जमा हो गई तीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस, षष्ठम किस्त यानी छठवीं किस्त आपकी जमा हो गई इकतीस बारह यानी कि इकतीस दिसंबर 2024। तो इस तरीके से इसमें पूरी डिटेल बता दी गई है, बता दी गई जितनी भी नियम और शर्तें थे आप इसे वीडियो के माध्यम से जान चुके हैं दोस्तों। इसमें registration करने का प्रोसेस भी आसान ही रहेगा। Registration आप देखिए यहाँ पे लेटेस्ट न्यूज़ में आएंगे, उत्तर प्रदेश कृषक विद्युत बिल माफ़ी योजना पर क्लिक करेंगे तो इस तरीके से पेज खुल जाएगा। यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट, आपको जो अपना डिस्ट्रिक्ट है उसे आपको यहाँ पर आकर के सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों देखिए आपका ऑटोमेटिक ही यहाँ पर डिस्कॉम नेम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे अपना अकाउंट नंबर आपको डालना होगा। उसके बाद एक कैप्चर कोड डालेंगे, चेक एलिजिबिलिटी पर क्लिक करेंगे, कितनी छूट आपके आ, कितना बिल आपका हुआ है और कितनी छूट आपको मिलेगी यहाँ से प्राप्त हो जाएगी पूरी जानकारी। तो दोस्तों इसके लिए वीडियो जरूर अपलोड होगी चैनल पर। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो एक लाइक जरूर कीजिएगा। ऐसी वीडियो नोटिफिकेशन पाने के लिए चैनल के साथ जरूर जुड़ें।